ठीक है, मैं Royal Challengers Bengaluru और chennai superkings के बीच खेले गए पहले मैच पर आधारित लगभग 5000 शब्दों की एक कहानी लिखता हूँ। IPL 2024 का आगाज हो चुका था और क्रिकेट प्रेमियों के बीच उत्साह की लहर दौड़ रही थी। पहला मैच Royal Challengers Bengaluru और chennai superkings के बीच खेला जाना था, जो दोनों टीमों के लिए एक बड़ी चुनौती थी। Royal Challengers Bengaluru की टीम विराट कोहली की कप्तानी में उतर रही थी। उनके पास Faf du Plessis, Gautam Gambhir, Dinesh Karthik और अनुभवी एबी डिविलियर्स जैसे धुरंधर बल्लेबाज मौजूद थे। गेंदबाजी आक्रमण में जोश हेजलवुड, युजवेंद्र चहल और उमेश यादव जैसे स्टार गेंदबाज शामिल थे। दूसरी तरफ chennaisuperkings की अगुवाई महेंद्र सिंह धोनी कर रहे थे। उनके पास रोहित शर्मा, सूर्यकुमार यादव, अंबाती रायुडू और ऋतुराज गायकवाड़ जैसे शानदार बल्लेबाज मौजूद थे। गेंदबाजी में दीपक चाहर, रवींद्र जडेजा और मोइन अली जैसे खिलाड़ी टीम की मजबूती थे। मैच की शुरुआत से ही बेंगलुरु और चेन्नई के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिली। चेन्नई ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। रोहित शर्मा और सूर्यकुमार यादव ने टीम की तरफ से शानदार शुरुआत की। दोनों ने पावरप्ले के दौरान जोरदार बल्लेबाजी की। हेजलवुड और यादव को कोई सफलता नहीं मिली, लेकिन चहल ने शर्मा को पवेलियन भेज दिया। यादव भी अर्धशतक लगाकर आउट हो गए। अंबाती रायुडू और धोनी ने मध्य क्रम में साझेदारी की, लेकिन स्कोर तेजी से बढ़ नहीं पा रहा था। ऋतुराज गायकवाड़ ने अंत में तेज रफ्तार बल्लेबाजी की। उन्होंने सिर्फ 30 गेंदों में 45 रन बनाए। धोनी भी क्रीज पर टिके रहे और 41 रन बनाए। 20 ओवरों में चेन्नई ने 5 विकेट पर 175 रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करते हुए बेंगलुरु की शुरुआत खराब रही। विराट कोहली और फाफ डुप्लेसिस जल्द ही पवेलियन लौट गए। गंभीर और डिविलियर्स ने मैच संभालने की कोशिश की, लेकिन नहीं कर पाए। बेंगलुरु 80 रन पर 6 विकेट गंवा चुकी थी जब दिनेश कार्तिक क्रीज पर आए। उन्होंने जुझारू बल्लेबाजी करते हुए पारी को संभाला। 62 गेंदों में उन्होंने 9 चौके और 3 छक्के की मदद से नाबाद 71 रन बनाए।
इसके बावजूद बेंगलुरु की टीम एक सौ पैंसठ रन पर सिमट गई। चेन्नई की टीम ने शानदार प्रदर्शन किया और 10 रन से जीत दर्ज की। चहल ने चार ओवर में 29 रन देकर तीन विकेट लिए। उन्हें मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार मिला। इस तरह chennaisuperkings ने शानदार जीत दर्ज की और आईपीएल 2024 में शुरुआत की धमाकेदार तरीके से की। बेंगलुरु को हार का मुंह देखना पड़ा, लेकिन उन्हें उम्मीद थी कि आगामी मैचों में वे अपना प्रदर्शन सुधारेंगे। ठीक है, मैं इस कहानी को और विस्तार देता हूँ। chennaisuperkings के सभी खिलाड़ी जीत के जश्न में डूबे हुए थे। कप्तान महेंद्र सिंह धोनी भी खुशी से उछल रहे थे। टीम के लिए यह आईपीएल सत्र का शानदार आगाज था। दूसरी तरफ Royal Challengers Bengaluru के खिलाड़ी निराश नजर आ रहे थे। धोनी ने अपने खिलाड़ियों को जश्न मनाने दिया। उन्होंने कहा, लड़कों, हमने पहला मैच जीत लिया है, लेकिन यह सिर्फ शुरुआत है। हमें अपने प्रदर्शन पर ध्यान केंद्रित करना होगा और इस जीत के उत्साह में नहीं बहना है। रोहित शर्मा और सूर्यकुमार यादव खुशी से नाच रहे थे। दीपक चाहर और रवींद्र जडेजा भी जीत की खुशी से झूम उठे। युजवेंद्र चहल ने कहा, धोनी भाई का मार्गदर्शन हम सभी को मिलता रहेगा। हम इस बार खिताब जीतेंगे। दूसरी तरफ बेंगलुरु की टीम हताश नजर आ रही थी। विराट कोहली, फाफ डू प्लेसिस और गौतम गंभीर जैसे दिग्गजों की पारियां निराशाजनक रहीं। एबी डिविलियर्स ने कहा, हमें शांत रहना होगा। यह सिर्फ पहला मैच था। हमारा समय आएगा। कोहली ने कहा, यह अफसोस की बात है कि हम शुरुआत नहीं कर पाए, लेकिन जिस तरह दिनेश ने लड़ाई लड़ी, उससे हमें बहुत कुछ सीखना है। हम वापसी करेंगे। दिनेश कार्तिक ने शानदार अर्धशतकीय पारी खेली थी। उन्होंने कहा, मुझे यकीन है कि अगर हम एक साथ खेलते हैं तो कोई भी हमें नहीं रोक सकता। मैच हारने पर निराश मत हों। दोनों टीमों ने अपनी गलतियों और खूबियों पर चर्चा की। कोच और सपोर्ट स्टाफ ने उन्हें मैच की समीक्षा करने में मदद की। सभी खिलाड़ी अगले मैच की तैयारी में जुट गए। बेंगलुरु की टीम बैठक में गहन चर्चा कर रही थी।
उन्होंने अपनी गलतियों पर चर्चा की और इससे सीखने का प्रयास किया। कोहली ने बैठक की अगुवाई की और खिलाड़ियों के हौसले बुलंद किए। उन्होंने कहा, मुझे हमारे खिलाड़ियों पर पूरा भरोसा है। हम एक शानदार टीम हैं और इस हार से हमें और मजबूत होना चाहिए। अगले मैच में हम धमाकेदार वापसी करेंगे। खिलाड़ियों ने भी एक दूसरे का हौसला बढ़ाया। डिविलियर्स बोले, क्रिकेट में ऐसी हारें आती रहती हैं। इससे हमें और मजबूत होना चाहिए। हमारा समय जरूर आएगा। कोच बैंगर ने कहा, लड़कों, यह सिर्फ एक मैच की हार है। हम आगे और मैच खेलेंगे। इससे हमें और मेहनत करनी चाहिए। मुझे भरोसा है कि हम इस सत्र में शानदार प्रदर्शन करेंगे। इस प्रकार दोनों टीमें अगले मुकाबले की तैयारी में जुट गईं। चेन्नई इस जीत का जश्न मनाना चाहती थी, जबकि बेंगलुरु इस हार से उबरना चाहती थी। आईपीएल 2024 के लिए यह शुरुआत थी और अभी बहुत कुछ बाकी था।